अब एक अध्याय उसके नो वचन में पड़ा है ये कहकर वैं उनके देखते देखते ऊपर उठा लिया गया और बादल ने उसे उसकी आखो से छुपा लिया ओपर कौन उठा लिया गया उपर कौन उठा लिया गया येश्यू मसी उठा लिया गया जब येश्यू मसी इस दुनिया के अंदर थे 33 साल येशु मसी ने अपनी कुरूज उठाई 33 साल येशु मसी ने दुख सहा लोगों के अपमान सहे, निंदा सही और अंतिन समय में कुरूज के उपर इतना बड़ा दुख और इतनी बड़ी पीला येशु मसी सहे कर जब मुर्दों में से जी उठे तो 500 लोगों के सामने जतून के परवत के उपर से येशु मसी उनकी आखों के सामने उन लोगों की आखों के सामने कहां को उठा लिए गए? कहां उठाए गए? स्वर्ग में उठा लिए गए लोगों ने येशु मसी को कहा जाते हुए देखा? कहां जाते में देखा कहां जाते में देखा सवर्ग में देखा एक धिन भी सवर्गक में उठा लिये जाएंगे Finish Christian भी में में और कौन देखे गामे धियों इसारे संसार के लोग री जिवी है जुन्हों ने यशुव मसीर के इप और दो स्वर्ग दूतों ने आकर भी इस बात की गवाही दी कि ये शुमसी कहां उठा लिए गे कहां चले गे कहां चले गे और कहां से आएंगे फिर से स्वर्ग से आएंगे बादलों के उपर आएंगे और हम बादलों के उपर उसके पास चले जाएंगे यदि हम यशुमसी में विश्वास होके बने रहेंगे यदि हम यशुमसी को प्यार करते रहेंगे यदि हम उसकी आग्याओं में उसकी एक्षा में बने रहेंगे तो हम उसके साथ बादलों के उपर उठा लिए जाएंगे जब ये शुमसी इस दुनिया के अंदर थे ये शुमसी को बड़ा दुक होता था बड़ी तकलीफ होती थी जब लोग उनका अपमान करते थे मजाप उड़ाते थे जब कोड़े पड़ रहे थे लेकिन दिल में एक शान थी ये जो दुक है ये हमेशा के लिए नहीं है ये जो अपमान है ये हमेशा के लिए नहीं है ये जो दर्द है ये हमेशा के लिए नहीं है बस थोड़े समय का है कितना थोड़े समय का है मुझे ये दुख सहकर मुझे ये कस्ट सहकर मुझे ये अपमान सहकर मुझे इनिंदा सेकर स्वर्ग में परवेश करना है अर्राम में परवेश करना है अनन्त जीवन में परवेश करना है जब जब येश्व मसी के उपर दुख आते होंगे जब जब येश्व मसी के उपर तकलीफे आती होंगी एक ही बात याद करते होंगे स्वर्ग की महिमा को कि ये दुख जो है अगर मैं इस थोड़े से दुख को सैलूंगा इस पीड़ा को यदि मैं सैलूंगा तो पिता के दाएने हाथ बैठ जाओंगा अराम पाओंगा फिर मुझे कभी टेंशन नहीं होगी फिर मुझे कभी अपमान सुनना नहीं पड़ेगा फिर कभी मुझे निंदा सैनी नहीं पड़ेगी फिर मुझे कभी कुरूस उठाना नहीं पड़ेगा फिर मुझे कभी कोड़े नहीं खाने पड़ेंगे लेकिन अभी थोड़ा समय मुझे दुख उठाना है इसके बाद मुझे महिमा में परवीश करना है आमें आमें बाइबल में लिखा है लाजर जो था वो कंगाल था सड़क पे रहा करता था उसके पूरे बाड़ी के अंदर घाव रहते थे पेट कैसे भरता था लोगों की जूठन से है ना लेकि उसके घाव का जब वो दर्द सहता था वो परमेश्र का धन्यवाद करता था कि ये जो मेरा दर्द है ये हमेशा के लिए नहीं है ये जो मेरी गरीबी है कंगाली है ये हमेशा के लिए नहीं है यह जूठन खाके पेट भर रहा हूं यह हमेशा के लिए परमिश्वर का क्या करता था धन्यवाद करता था यह कस्त और यह पीड़ा यह दुख कितने समय का है अगर मैं विश्वाश योग्य बना रहा तो फिर कभी घाओ याद नहीं करना पड़ेगा फिर कभी दुखों को याद करना नहीं पड़ेगा कभी पीड़ा को कभी तकलीव को याद करना नहीं पड़ेगा लेकिन जो धन्वान था वो मौज मस्ती में अराम में परमिश्वर से दूर कि उसको अराम का जीवन पसंद था इसको अराम का जीवन चाहिए था इसको, बडीया जीवन चाहिए था मुह से गल्त शल्त भोलता था वह बर्णास्त करने वाला नहीं था क्योंकि उस्से स्वर्ग नहीं चाहिए था उसे क्या चाहिए था ? उसे नक चाहिए था वो देखिय हूंई चीजों के उपर विश्वाश करता है लेकिन लाजर अंदे कीजों पर विश्वाश करता है तोesus बाइबल कहती है कि लाजर मर गया और स्वर्ग दूता है और स्वर्ग दूतों ने लाजर को उठा कर का रख दिया अब्रहाम की गोद में स्वर्ग में रख दिया अब उसकी बॉड़ी के उपर फोड़े नहीं है अब उसको जूटा खाना नहीं पड़ेगा अब एक महिमा में बस्पर पहन कर जवान होकर अनंद में होकर अनंत काल के लिए कब तक के लिए अनन्तकाल के लिए दुख कितने समय सहा पोड़े समय सहा महिमा कितने समय की मिलेगी अनन्तकाल के लिए यह सौधा अच्छा नहीं है अच्छा जब हम परिशान होते हैं दुखी होते हैं तकलीफ में होते हैं तो कोई हमारे पास आता है कि कोई नहीं मेरे भाई चिंता मत करें मेरी बैंट चिंता मत करें सब ठीक हो जाएगा तसली देखे जाते हैं क्या कहते हैं सब ठीक हो जाएगा जब यह बात सुनते हैं तो हमारे मन को क्या मिलती है अंदर विश्वाश आ जाता है कि हां यार आई आज मालों बच्चे चोटी है तकलीफ है कल को बच्चे बड़े हो जाएंगे कमाएंगे दमाएंगे ऐसे आज हो रहा है कल को हम चलो ऐसा ऐसा करेंगे पैसा जुड़ जाएगा है थोड़ा थोड़ा हम क्या करते हैं अपने आपको तो सली देते हैं और हम अंधर से थोड़े से उत्साहित होकर आगे बढ़ना चुरू करते हैं समझा है क्योंकि जब इंसान ये सोच लेगा कि अब कुछ नहीं हो सकता तब वो अपने जीवन का क्या कर देता है अंत कर देता है तो लाजर को पता था मेरा जो दुक है वो हमेशा के लिए नहीं है धनी को भी पता था मेरा सुक हमेशा के लिए नहीं है लेकिन कभी भी उस इसने अनन्त जीवन के लिए परिश्रम नहीं किया लेकिन लाजर ने अनन्त जीवन के पर इश्रम किया येश्व मसी ने अनंत जीवन के लिए पर इश्रम किया है ना दुख उठाया अपमान सहा पीना सही कष्ट सहा और परविश्वर के साथ प्राण देने तक विश्वास योगे बना रहा है ना तो बाइबल कहती लाजर अबरहाम की गोद में पहुचाया गया और धनी कहा पहुचाया नर्ख की आग में जहां उसकी जीव जल रही थी जहां वह तडफ रहा था जहां वह मर रहा था और उसकी तडफ और पीड़ा कप के लिए है अनंत काल के लिए लिए लाजर का राम अनंत काल देश्यो मसी ने प्रतिवी के ओपर कितने समय दुख सह लेकिन महिमा और इंतकाल के लिए हमारे पास भी थोड़े थोड़े दुख आ सकते हैं तकलीफे आ सकती है पर स्थित्या सकती है वह हम अपने आपका इंकार करना है अपने आपको मारना है अन्याय करना नहीं है अन्याय सह लेना है क्योंकि हमारा दुख जो है कितने समयगा बस सोच लेना कोई नहीं अभी कर लो तुम्हारा राज्य है अभी कर लो अपनी मनवानी एक दिन हमारा राज्य भी आएगा ये शुमसी ने पिलातिस को कहा मेरा राज्य धर्ती का मेरा राज्य स्वर्ग का है तो हमारा राज्य यहां का नहीं है एक दिन हमारा राज्य भी आ अगर आज लोग हमारा मजाक उड़ाएं, अफमान करें, निन्दा करें, बुराई नहीं करना, भर में बदला नहीं लेना, हमें मस्य अस्यथि में सब कुछ सहना है, यार करना है, क्योंकि हमारा दुक है, पीडा किस्ट है, इतने समयका है, तोड़े समयका है, जैसे फिर स्वर्ग को उठा लिए गए एक दिन तुरी की अवाज आएगी और हम भी कहां उठा लिए जाएंगे स्वर्ग में उठा लिए जाएंगे उस महमा में रहेंगे फिर हम अपने दुखों को कभी याद नहीं करेंगे फिर कभी सिर में दर्द नहीं होगा कभी हजक नहीं होगी कभी केंशन नहीं होगी कभी बुखार नहीं होगा कभी जुखाम नहीं होगा कोई कश्च नहीं होगा कोई कुछ कहने वाला नहीं होगा अनन्त काल के लिए कहां रहेंगे कहां रहेंगे स्वर्ग में रहेंगे पिता की गोद में रहेंगे पिता की महिमा में रहेंगे तो अच्छा नहीं है कि आज हम थोड़ा सा दुख उठा ले थोड़ी सी गरीबी को सहले थोड़ी से अपमान को सहले थोड़ी से निन्दा को सेने, थोड़ी से दुख को सेले, ताकि कल को अंन्त जीवन का मुकट पाए. लेकिन अगर हम थोड़ी से दुख को सेने के लिए इंकार करके मसी के खिलाफ़ाप करेंगे, गुना करेंगे, तो फिर अनन्त जीवन को खो देंगे इसलिए जब जब आपके पर दुख आए बिमारी आए, कस्ट आए, तकलीफ आए क्या याद करना है हमारा दुख हमेशा के लिए और स्वर्ग हमेशा के लिए है दुख थोड़े समय का है स्वर्ग अनन्त समय का है के लिए लिए है अपमान थोड़े समय का है लेकिन महिमा के लिए है के लिए है है इसी लिए बाइबल में लिखा है इभराणिया बाराध्याय पहले बचल के अंदर इसने को रूस की लज्जा को सह लिया उसकी आखे कहा लगी थी पिता कि दाई नियों है प्रतीफल की ओड उस महिमा की और उसके आखे लगी थी, कोई बात नहीं आज, थोड़ा सा दुख है ना, जब मैं स्वर्ग में बैठूंगा, स्वर्णदूत मेरी सेवा कर दे होंगे, सब कुछ मेरे अधीम किया जाएगा, वो महिमा, वो आदर के आगे, जो आज हमारे लिए दुख है, कलेश है, वो कुछ भी नई है, हमें हस्ते हस्ते मसी के लिए सेहना है, और हमें जीवन का मुकट प्राप्त कर लेना है, हमने काया ना, हम मिलेंगे, बादलों पर, देखेगा, सारा जहान देखेगा, हम उस आदर, महिमा, इजट के साथ, स्वर्ग में उठाए जाएगे, और परम हमें आदर देगा, परमेश्वर हमें उपर उठाएगा, कोई हमें नीचे गिराने वाला, हम अनंतिकाल के लिए, इसकी महिमा में रहेंगे, इनी बातों से एक दूसरे को शांती देना है, और यही बाते, सोच कर, हमें आनंदित होना है, हमें मगन होना है, क्योंकि हमारा द दुख मिलेगा आपको, कस्ट मिलेगा आपको, लेकिन उस समय यदि आप येश्व मसी के पास आओगे, प्राथना करने लगोगे, बचन पढ़ने लगोगे, और राधना करने लगोगे, संगती में आओगे, स्वर्गिय आनंद मिल जाएगा, स्वर्गिय शांती मिल जाए हर समय मवजूद है हमारे लिए हर समय उसका आनंद हमारे लिए मवजूद है बस हमें उस चीज़ों को भुलाकर यस्व मसी के पास आना है आमें आमको पता एक शराबी शराब क्यूँ पीता है गम भुलाने के लिए इतनी पीता सिगरेड बीडी किसे ले पीता या न शाह किसे ले करता बंदा कि τेंशन है न उसको खंकर सके है ना? फिर उसकी आदत बन जाती है फिर वह आदत ते क्या हो जाता है? मजबूर हो जाता है तो वह छीजे इनसान के जीवन को नर्क की आग में दखेल लेती है लेकिन हम जब पवितुरात्मा के पास आते हैं वचन को पढ़ते हैं राधना में आते हैं प्रभू को खोशते हैं तो प्रभू हमारे उस दुख को उस टैंशन को उस कस्ट को क्या करते हैं दूर कर देते हमें सचा आराम मिलता है इसल JEFF i am a उनको जुटाराआम मिलता है उनको जुटी शांती मिलती है उंची जो से लेकिन येस्व कर दोड़ाए उसलिए जब जब दुखाय कस्ट आये ये मेरे दुख मेरे कस्ट किली caliber नहीं है तोड़े समय के लिए है, खतम हो जाएंगे, एक दिन मैं स्वर्ग चला जाओंगा, अब ये शाक आनंद होगा, आमें, इसलिए हमने बाइबल में पड़ा है, ये शुमसी पांसो लोगों के सामने स्वर्ग को ठालिया गया, हम पूरी दुनिया के सामने स्वर्ग को ठालिये जाएंगे और उसकी महिमा में रहेंगे, आमें, आमें,